नमस्कार, About India Channel में मैं anilkeshri आपका स्वागत करता हूं। About India Channel का वास्तविक उद्देश्य भारत की संस्कृति, भारत की विरासत आदि से आज की युवा पीढ़ी को परिचय कराना है। और उसके अंतर्गत हम लोग आज जो श्रृंखला लेकर आए हैं वह है भारत के संगीत के अंतर्गत एक शब्द अक्सर चर्चा होती है, gharana. हालांकि ये शब्द जो है वह केवल संगीत में ही नहीं, नृत्य में भी लोकप्रिय है, gharana. तो हम लोग आज जानने का प्रयास करेंगे कि आखिर जो है वह gharana या gharane होते क्या हैं। तो देखिए, gharana जो है वह केवल मैंने बताया जैसा कि संगीत घराना संगीत में तो है ही, संगीत के अलावा यह परंपरा नृत्य के अंदर भी है और ख़ास करके शास्त्रीय नृत्य के अंदर। और जैसे कथक नृत्य में तीन gharane हैं, इसी प्रकार जो है वह संगीत में भी जो है वह कई gharane हैं। तो पहले हम लोग यह जानने का प्रयास करें कि आखिर gharana ही होता क्या है। तो देखिए, भारतीय संगीत का मूल आधार शास्त्रीय संगीत है और शास्त्रीय संगीत का विस्तार जो है संपूर्ण भारत में हुआ। यानी जैसे शास्त्रीय संगीत है, इसमें दो शास्त्रीय संगीत जो है वह भारत में प्रसिद्ध हैं, एक हिंदुस्तानी शैली और एक कर्नाटक शैली। तो हिंदुस्तानी शैली जो है वो लगभग जो है वह मान के चलिए कि उत्तर भारत क्षेत्र की विशेषता है और कर्नाटक शैली जो है वह दक्षिण भारतीय क्षेत्र की विशेषता है। हालांकि यह विभाजन जो है वह इस्लाम के आने के पश्चात हुआ था, उसके पहले जो है उसके पहले अगर देखा जाए तो केवल शास्त्रीय संगीत ही थी। तो शास्त्रीय संगीत अगर देखा जाए तो पूरे भारत में विस्तारित है और ऐसा नहीं है कि कर्नाटक संगीत के गायक जो है वह दिल्ली में नहीं रहते हैं और हिंदुस्तानी संगीत के गायक जो है वह चेन्नई में नहीं रहते हैं। ये तो गायन की शैली है, कहीं भी रहेंगे। तो शास्त्रीय संगीत का विस्तार जो है वो वास्तव में पूरे भारत में है और पूरे भारत में अगर शास्त्रीय संगीत का विस्तार है तो भौगोलिक क्षेत्र बड़ा है। अब इतनी भौगोलिक क्षेत्र की बड़े हो जाने से क्या परिवर्तन आते हैं? तो पहला परिवर्तन है कि भौगोलिक विविधता आती है। भौगोलिक विविधता से परिस्थिति की भिन्नता बन जाती है। उसके बाद जो है वह भाषाई भिन्नता आ जाती है और इस प्रकार से जो है वह कई प्रकार की विविधता उसमें कायम होने लगती है। इस विविधता का जो है वह परिणाम यह होता है कि क्षेत्रीयता का पुट उसमें जो है वह किसी भी गायन शैली में आ गया। तो क्षेत्रीयता का पुट जो है वह क्या क्या आया? तो भाव के संदर्भ में आया, शैली के संदर्भ में आया, भाषा के संदर्भ में आया, गुरु शिष्य परंपरा के संदर्भ में आया, सभी में जो है वह शैली का जो है वह परिवर्तन जो है वह होने लगा। और इन्हीं भिन्नताओं से gharana या gharana का तात्पर्य जो है वह दूसरे शाब्दिक अर्थ में देखा जाए तो परिवार या कुटुंब का विकास होता है। यानी जो अलग अलग शैलियां विकसित हुई, जो भाव विकसित हुए, जो भाषा विकसित हुई, उन्हीं से जो है वह gharana जो है वह विकसित हो जाते हैं।
और संगीत है के अतिरिक्त मैंने बताया नृत्य शैली में भी ऐसे ही घरानों का विकास हुआ है, क्योंकि उस जिसका विस्तार ज़्यादा है वहां पर घराने पाए जाते हैं। जैसा मैंने बताया कथक में घराने पाए जाते हैं, तो कथक में का विस्तार जब वह बड़े भौगोलिक क्षेत्र में है इसलिए वहां घराने पाए जाते हैं। अब देखिए gharana को जो है वह साधारण शब्दों में समझा जाए तो यह संगीत की एक जो है वह क्या है, शिक्षण पद्धति है। यानी एक किसी खास स्कूल जो है वो ऑफ टेक्नो मेथडोलॉजी जिसको कहा जाए, किसकी, टीचिंग की। तो एक स्कूल ऑफ मेथडोलॉजी है, टीचिंग की स्कूल ऑफ मेथडोलॉजी है, और उसके जो है वह जो एक क्षेत्र विशेष में जन्म लेती है और उस क्षेत्र विशेष में जन्म लेती है तो उसकी विशेषताओं को लेती है, लेकर जो है वो वो जन्म लेती है। लेकिन निश्चित है कि विस्तार अन्य क्षेत्रों में भी हो जाता है। यानी जैसे एग्जाम्पल के तौर पर समझिए कि gwalior gharana है, तो ऐसा नहीं कि gwalior gharana का विकास अगर हुआ है गायन शैली में तो सिर्फ ग्वालियर में ही रहने वाले लोग ग्वालियर घराने के जो है वह कहलाएंगे, ऐसा नहीं। gwalior gharana जो है एक शैली है गायन की और उस शैली को जो है वह कोलकाता में भी गाया जा सकता है। ठीक है, तो संदर्भ यह है कि ये गायन शैली, उसका क्षेत्र विस्तार भी जो है वह अलग, लेकिन गायन की शैली एक ही प्रकार के भाव उसमें जो है वह मिलेंगे। अब ये वास्तव में क्या है कि इसका विस्तार अन्य क्षेत्रों में भी हो चुका है और यह पद्धति पीढ़ी दर पीढ़ी गुरु शिष्य परंपरा के से चली आ रही है। यानी आज हम विकास जो है वह कैसे देख रहे हैं, जब उत्पत्ति हुई, उत्पत्ति के बाद गुरु शिष्य परंपरा जो है से यह पीढ़ी दर पीढ़ी आगे बढ़ती चली जा रही है। अब देखिए प्राचीन काल की बात करें हम तो प्राचीन काल के संगीत में जो है वह हम लोगों को gharana या gharana से समतुल्य कोई जो है वह अन्य संकल्पना जो है वह नहीं मिलती है। हम लोगों को आ, गायन की जो है वह शैलियां अलग अलग जो है वह मिलती है, लेकिन जो है वह निश्चित तौर पर घरानों की संकल्पना या उससे समतुल्य नहीं। हाँ, मुगल काल के दौरान में जो है वह खास करके तानसेन के पश्चात जो महान संगीतकार जो है वह तानसेन थे, उस तानसेन के मृत्यु के पश्चात जो है वह हमें उससे समतुल्य एक संकल्पना जो है वह मिलती है घराने से संबंधित। और वो संकल्पना क्या है, तो दरअसल तानसेन के पुत्र के जो वंशज हैं वो सेनीय कहलाते। तानसेन के जो पुत्र के वंशज थे वो सेनीय कहलाए और वो ध्रुपद गाते थे और बीन बजाते थे। जबकि तानसेन की पुत्री के जो है वो वंशज बानिए कहलाए। तो एक सेनीय कहलाए पुत्र के वंशज और पुत्री के वंशज बानिए कहलाए। और ये ध्रुपद, ये भी ध्रुपद गाते थे लेकिन रब्बाब बजाते थे, यानी दोनों ध्रुपद गाते थे लेकिन एक बीन बजाते थे और एक जो है वो रब्बाब बजाते थे, तो थोड़ा अंतर आ गया। यही अंतर जो है वह क्या कहलाया, अलग अलग परंपराओं का विकास हो गया। और यही परंपराएं जो है वह किसमें तब्दील होती है, घरानों में तब्दील होती है। तो संगीत के हिंदुस्तानी शैली के अंतर्गत घरानों की संख्या प्रमुखता जो है वह सात मानी जाती है प्रमुखता।
हालांकि ऐसा नहीं है कि सात ही हैं, वास्तव में प्रमुखतः सात मानी जाती है और हालांकि इसके अतिरिक्त भी कई घरानों का विकास देखा जाता है। तो हम लोग पहले जानने का प्रयास करें कि आखिर ये सात घराने कौन-कौन से हैं। तो आइए देखिए, जो सात घराने हैं उनमें से जो है वह सबसे पहला घराना मैं लिख रहा हूं और उसे बता रहा हूं, यह है gwalior gharana. और ये gwalior gharana है तो दरअसल जो है वह कहा जाए कि घरानों में सबसे जितने भी घराने हैं, घरानों में प्राचीनतम जिसकी उत्पत्ति सोलहवीं सदी में हुई है, तो सोलहवीं सदी में जो है वह होती है इसकी उत्पत्ति जो है। तो सोलहवीं सदी में और इसके प्रसिद्ध जो कलाकार हैं, तो इसमें किसी भी घराने के बारे में जो इंफॉर्मेशन मैं दे रहा हूं उसमें पहला नाम जैसे नत्थन पीर बख्श। अब इस नत्थन पीर बख्श को gwalior घराने का की उत्पत्ति में योगदान माना जाता है कि इन्होंने ही दरअसल gwalior घराने का की उत्पत्ति की। तो पहला नाम जितना भी दे रहा हूं मैं, वो दरअसल उस घराने के उत्पत्ति उनसे जुड़ी हुई जो है वह मानी जाती है। इसके अलावा कादर बख्श हैं, मेहदी हुसैन खान हैं, विष्णु दिगंबर पालुस्कर हैं, ये सब gwalior घराने के। आगरा घराना, तो gwalior घराने से काफ़ी जो है निकटता जो है वह केवल भौगोलिक दूरी के संदर्भ में ही नहीं बल्कि गायन की शैली में भी। और इनके जो प्रसिद्ध कलाकार जैसे सुजाना जो है वह खान, तो ये भी जो है वह क्या है, तो ये इनके आगरा घराने के जो है वह उत्पत्तिकर्ता जो है वह माना जाए। इसके अलावा गुलाम अब्बास खां, उस्ताद फैयाज खां, सुब्रा गुहा। इसके बाद जो है वह हम लोग दिल्ली घराना, मुगलों के पतन के पश्चात इसका विकास होता है और इसमें जो है वह प्रसिद्ध कलाकार जो है वह तानरस खां, उमराव खां, उस्ताद चांद खां, चतुरलाल, इस प्रकार से जो है वह हम लोग देख सकते हैं। इसके बाद जयपुर घराना है, ये 1850 के बाद इसकी उत्पत्ति होती है और इसमें जो प्रसिद्ध कलाकार हैं वो मोहम्मद अली खां, मनरंग हैं, आशिक अली खां हैं, किशोरी अमोनकर हैं। इसके बाद patiala gharana, इसे जो है वह अलैया भी कहते हैं और इसके प्रसिद्ध जो है वो कलाकार जो है वह कहा जाए अली बख्श है, फ़तेह अली खां, बड़े गुलाम अली खां, लक्ष्मी शंकर और ये जैसे अली बख्श हैं, तो इनसे जो है वो जुड़ा हुआ है। माना जाता है कि इन्होंने ही उत्पत्ति की थी patiala gharana की। इसके बाद जो है वह अल्लादिया घराना है, तो निश्चित है कि अल्लादिया खां जो है वह से जुड़ा हुआ है। उसके बाद बदरुद्दीन खां है, केसरबाई केरकर है। इसके बाद किराना घराना है, मुगल काल में ही जो है वह यह भी विकसित होता है और जो है वह इसके जो सबसे प्रथम जो है वह कहा जाए तो सादिक अली खां, बंदे अली खां, पंडित भीमसेन जोशी, ये भी किराना घराना के हैं। अब हम लोग ये देख सकते हैं कि कुछ जो है वह चित्रों को हम लोग देख रहे हैं जिसमें जो है वह भारत के कुछ जो है वह महान संगीतकार जो है वह निश्चित है कि सबको तो जो है वह शामिल नहीं किया है मैंने, कुछ बहुत सिंबॉलिक जो है वह शामिल किया है। बड़े गुलाम अली खां साहब हैं और उसके बाद पंडित भीमसेन जोशी जो है वह हैं और इसके बाद जो है वह किशोरी अमोनकर हैं और जो है वह उस्ताद फैयाज खां हैं इसके बाद जो है विष्णु दिगंबर पालुस्कर हैं। तो इस प्रकार से जो है वह हम लोग घरानों के बारे में जो है वह संक्षिप्त जानकारी रखते हैं। हालांकि संगीत के अंतर्गत और भी कई अन्य वीडियो जो है वह दिए हुए हैं, जिसमें हिंदुस्तानी शैली, कर्नाटक शैली क्या है, इन सब के बारे में जो है वह हम लोग की संक्षिप्त जानकारी जो है वह ऑलरेडी पहले से प्लेलिस्ट में मौजूद है। आप उनको देखकर जो है वह अपनी जो है वह राय भी व्यक्त कर सकते हैं। तो इस श्रृंखला में यहीं तक रखते हैं, फिर मिलेंगे हम लोग नवीन श्रृंखला में। तब तक के लिए आप सभी का धन्यवाद। जय हिंद।